Hello friends, hi everyone, welcome back to my YouTube channel Study Point with Ruchi. दोस्तों, आज के इस वीडियो में ये वीडियो बनाना मेरे लिए इसलिए ज़रूरी हो गया था क्योंकि बहुत सारे लोगों को डाउट था, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है, प्रॉब्लम हो रही है UKSSSC vacancy जो आई है उससे रिलेटेड। एक्चुअली उसी के सारे भी जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर करने के लिए, डाउट्स क्लियर करने के लिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा, क्योंकि मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मिले, लोगों को फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम आ रही है जो अदर स्टेट के हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ प्रॉब्लम क्या है। देखिए, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वैकेंसी डिटेल 741 करके, data entry operator, junior assistant, 10+2 intermediate exam passed in Uttarakhand oblique UP board, इन्होंने साफ साफ मेंशन किया है। नेक्स्ट जूनियर असिस्टेंट वाले में भी सेम चीज़ लिखी हुई है, any recognised board in India, 10+2 intermediate exam in any recognised board in India. Next में भी इन्होंने एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड दिया है और उसके बाद जो टेलीफोन ऑपरेटर का लास्ट में है उसमें भी एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड है। ये देखकर कोई भी यही सोचेगा कि ऑल ओवर इंडिया से आपने कहीं से भी 10+2 इंटरमीडिएट कर रखा है, आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जब आप अंदर जाएंगे, डिटेल्ड नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे, वहाँ पर भी आपको जब आप शैक्षिक अर्हता, अनिवार्य अर्हता देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको लिखा दिखेगा केंद्र अथवा राज्य सरकार से मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से इंटरमीडिएट उत्तीर्ण। इससे भी सभी लोगों को यही लगेगा कि ये सभी के लिए है। नेक्स्ट जब उसी नोटिफिकेशन में आप डिटेल देखेंगे, 13 नंबर पॉइंट है जिसका मैंने एक, ये स्क्रीन पे आपको विजिबल करा है, वो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गा के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होंगे जिसने अपनी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट अथवा उसके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से प्राप्त की हो। नेक्स्ट जो आपको बोल्ड में दिख रहा है वो ये है कि जो भी नॉन ट्रांसफरेबल जॉब उत्तराखंड में अगर किसी के हस्बैंड या किसी की वाइफ या किसी के पेरेंट्स या किसी के ग्रैंड पेरेंट्स करते हैं तो वो अप्लाई कर सकता है, लेकिन वो जॉब भी नॉन ट्रांसफरेबल होनी चाहिए। तो ये डाउट पहला आपका क्लियर हो गया कि अदर स्टेट वाले नहीं कर सकते। लेकिन एक इसमें महत्वपूर्ण चीज़ ये है, चूँकि सबको पता है कि जो उत्तराखंड हमारा राज्य है ये सन 2000 में बना है। इसके पहले जैसे कि देहरादून, रुड़की, हरिद्वार, ऋषिकेश जितने भी हैं जो उत्तराखंड में आते हैं ज़िले आपके शहर, वो जो है पहले यूपी में थे। तो उन जगहों से जिसने भी अगर इंटरमीडिएट कर रखा है सन 2000 से पहले, क्योंकि वो यूपी का हिस्सा था, वो लोग एप्लीकेबल हैं इसमें, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने, क्योंकि वो अब उत्तराखंड बन गया तो वो 2000 के बाद वहीं उत्तराखंड के हो गए। तो वो जो यूपी वाला मेंशन है वो उसके लिए है, जैसा कि मुझे समझ में आ रहा है 2000 के पहले उत्तराखंड जो बन गया है वो यूपी का हिस्सा था, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं।
जिन्होंने उस उस देहरादून, रुड़की या हरिद्वार, ऋषिकेश के संस्थानों से, स्कूलों से इंटरमीडिएट कर रखा है। तो गाइज़ ये जो आ, कई लोगों के कन्फ्यूजन था, लोगों ने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराने के बाद लोगों का आगे नहीं हो रहा है, वो ये मेंशन कर देना है। तो मैंने UKSSSC हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके उनसे कंफर्म किया, तो सेम मुझे उन्होंने ये थर्टीन पॉइंट वाला जो आंसर है वही दिया कि ये यूके के जो डोमिसाइल लोग हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। मैं माफ़ी चाहूँगी अपने पहले वीडियो के लिए, क्योंकि जैसा कि सबको विजिबल हो रहा है, कोई भी पढ़कर अंदाज़ा यही लगाएगा कि अप्लाई कर सकते हैं। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर से, अपने सभी व्यूअर्स से माफ़ी चाहती हूँ, क्षमा चाहती हूँ उसके लिए। इसीलिए मुझे ये वीडियो ज़रूरी हो गया बनाना आप लोगों का कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए। तो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करिएगा, मेरी इन्फॉर्मेशन आपको जेन्युइन लगती हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में friends. All the best, take care, bye bye.